तो सभी को इतना concept फिल्कुल clear होगा और अभी problem यह है कि इस button पर click करने पर नेक्स बाला form तो आना चाहिए लेकिन ये button हड़ जाना चाहिए लेकिन अभी ऐसा नहीं हो रहा है ठीके correct चलिए इसे समझने की कोसिस करते हैं और इसे समझने से पहले एक काम परते हैं हमें with that अपन 8-0 इससे problem तो solve नहीं होगी पर हमें आगे view बनाने पर यह help करेगा example को run करते हैं ठीके कुछ इस type से आपर view आकर क्या हो रहा है डिस्प्ले हो रहा है अब sir ऐसा करने के लिए कैसा करने के लिए सभी को clear है कि इस button पर click करने पर next वाला form आना चाहिए लेकिन ये button तो क्या होन जाना चाहिए हट जाना चाहिए ऐसा करने के लिए आपको करना क्या है कि यहाँ पर आपको frame का object बना कर तेयर करना पड़ेगा और f1 और frame को place x equal to 0, y equal to 0, width equal to 425, height equal to 280 तो जो frame है उसको जब हमने side किया है उसका width height उतना ही रखा है जितना हमने यहाँ पर geometrium set किया हुआ है अब इसके बाद जो आपनी यह frame का f1 object बना कर तेयर करा इस पर क्या करना बटन को add करना है button कैसे add होगा इस पर simple सा तरीका है कि यहाँ पर क्या लिख दीचे f1 ऐसा लिखने से यह जो frame है इस पर यह button जाकर क्या हो जाएगा add हो जाएगा अब same process आपको क्या करना है इस form के लिए करना है तो इस code को फिल हाल हमने क्या करा है इसा copy करा और copy करके हमने यहाँ पर क्या कर दिया रख दिया अब इतना होने के बाद हमने यहाँ पर क्या करा कि frame का f2 नाम से object बना कर तियार करा अब इन तीनों को दोनों entry और button को case में add करना है इस f2 वाले object में तो हमने यहाँ पर pass क्या करना है f2 यहाँ पर pass क्या करना है f2 और यहाँ पर भी हमें f2 को ही pass करना है करें तो इस तरीके से entry, entry और button किस पर जाकर add हो चुके हैं इस वाली frame पर अब example को हमें क्या करना है, run करना है और आप देखेंगे कि बिल्कुल हमारा जो हम इस step अभी चाहते हैं कि इस पर click करने पर वो button हट गया और ये वाला page आकर क्या हो गया है तो सभी को इतना concept clear होगा, तो सभी ध्यान से इस example को note करेंगे बाकि next step में क्या करेंगे, आगे discuss करेंगे example को